नई दिल्ली से bjp सांसद bansuri swaraj इस वक्त हमारे साथ हैं। मैम, arvind kejriwal ने एलजी से समय मांगा था और अब कल यानी मंगलवार शाम साढ़े चार बजे एलजी से उनकी मुलाकात होगी। अब माना जा रहा है इस मुलाकात में अपना इस्तीफा सौंप देंगे। कैसे देखती हैं इस पूरे एपिसोड को आप?
इस देश की विभिन्न कचहरियों ने बार बार ये पाया कि शराब घोटाले के किंग पिन माननीय मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी हैं और इसी के चलते आप देखिए कि सुप्रीम कोर्ट ने बहुत स्ट्रिक्ट बेल कंडीशन लगाई उनके खिलाफ। ये कहा कि उनको इस योग्य नहीं पाया गया कि वो सीएम दफ्तर जाएं, ना उन्हें अनुमति दी गई है किसी फाइल पे साइन करने की। ऐसा लगा कि उन्होंने अपनी इस बेल कंडीशन की विवशता पर एक नैतिकता का आवरण उड़ाकर राजनीतिक ढोंग रचा है और इसीलिए ये जो उनका निर्णय है ये नैतिकता में रूटेड नहीं है, ये एक राजनीतिक स्वार्थ से ज़रूर उपजा है, जहां वो चाहते हैं कि चुनाव जल्दी हो जाएं, लेकिन फिर एक बहुत ही विरोधाभासी स्टेटमेंट दे देते हैं जहां पर वो विधानसभा भंग नहीं करते। अगर वो वाकई ही चुनाव करवाना चाहते हैं तो उनके पूरे मंत्रिमंडल को रिजाइन करके arvind kejriwal जी को विधानसभा भंग होने की बात कहनी चाहिए।
क्या लगता है आपको, जिस तरह से जेल से जब निकले, जिस तरह से उन्होंने एड्रेस किया कि हम अग्नि परीक्षा से गुजरना चाहते हैं, हम जब तक अब दिल्ली की जनता एक बार फिर मैंडेट नहीं देगी तब तक हम सीएम की कुर्सी पे नहीं बैठेंगे, तो ये पूरी जो बातें हुई है इसे आप कैसे देखते हैं और इसका क्या पॉलिटिकल इंपैक्ट आप देखती हैं?
इसमें तीन बातें हैं। सबसे पहले ये जो बेल कंडीशन है जहाँ पर ना वो सीएम के दफ्तर जा सकते हैं, ना कोई फाइल साइन कर सकते हैं, ये बेल कंडीशन बरकरार रहेगी, ये कोई काफूर नहीं हो जाएगी। इसलिए अगर वो दोबारा मुख्यमंत्री का पद ग्रहण भी करेंगे तो भी वो ना ऑफिस जा पाएंगे ना फाइल साइन कर पाएंगे। लेकिन दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगी, जनता की अदालत में तो वर्डिक्ट माननीय मुख्यमंत्री केजरीवाल जी के खिलाफ आ चुका है। चार जून को जो लोकसभा के रिजल्ट्स आए उसमें आपको याद होगा जेल का जवाब वोट, ये कैंपेन केजरीवाल जी ने करा था, लेकिन दिल्ली की जनता ने सात की सात सीटों पर कमल खिलाया, भाजपा का चयन करा। दिल्ली की जनता बहुत स्मार्ट है, बहुत इंटेलिजेंट है, समझदार है, ये जानती है सड़क, पानी, बिजली, ड्रेनेज, सीवेज जैसी ये जो मूल सुविधाएं हैं सारी की सारी केजरीवाल सरकार के नीचे आती है। लेकिन एक दशक से यहाँ पर उन्होंने सत्ता भोगी पर दिल्ली की जनता के लिए कोई काम नहीं करा।
तो मैम, क्या लगता है arvind kejriwal अब इस्तीफा देने जा रहे हैं, ये तय हो गया कि दिल्ली को नया सीएम मिलेगा, इसका आपको क्या लगता है? अब सियासी फायदा होगा आम आदमी पार्टी को, bjp को आप देखते हैं इसे इसे bjp आप लोग क्या सोचते हैं कि आपको फायदा नुकसान, क्योंकि अगले कुछ महीनों में दिल्ली में चुनाव भी होने हैं।
देखिए, एक बात तो ज़रूर बरकरार रहेगी, जब तक आम आदमी पार्टी की सरकार है, मुख्यमंत्री कोई भी हो, दिल्ली में विकास नहीं होगा। दिल्ली की जो चरमराती हुई व्यवस्था है वो बरकरार रहेगी, क्योंकि आम आदमी पार्टी की नीयत ही नहीं है यहाँ पर काम करने के लिए। एक दशक तक यहाँ पे शासन तो भोग रहे हैं, लेकिन आप देखिए दिल्ली की इतनी दुर्दशा है, यहाँ पर पीने के पानी में सीवेज मिक्स होकर आता है, यहाँ पर सड़कों की कितनी खस्ता हालत है, यहाँ पर ड्रेनेज का कोई इन्होंने सिस्टम ही नहीं रखा, इसीलिए दो बूंद बारिश में दिल्ली पूरी की पूरी जलभराव में डूब जाती है और गर्मी में पानी की किल्लत से डूबती है। और आप ये देखिए, अभी आने वाले हैं विंटर्स आने वाले हैं, सर्दियों में इन्होंने कोई मास्टर प्लान नहीं बना के रखा होगा, एक बार फिर दिल्ली जो है उसका दम घुटेगा पोल्यूशन के कारण।
आखिरी सवाल, कुछ इम्पैक्ट देखती हैं क्या? चूंकि दिल्ली विधानसभा की बात करें, बहुत लंबे समय से bjp सत्ता का वनवास झेल रही है, इस बार पूरी ताकत आप लोग अभी से लड़ा रही हैं, लेकिन अब जिस तरीके से arvind kejriwal के जेल से बाहर आने के बाद जो ये पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुआ है, आप कैसे देखती हैं, किस नज़रिए से देखते हैं और आपको क्या लगता है कि bjp पर इसका क्या असर होगा?
देखिए, भाजपा पे इसका कोई असर नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पर सत्ता के मोह के लिए नहीं हैं। हम यहाँ पर एक बहुत ही जिम्मेदाराना विपक्ष हैं जो शुरू से जनता की आवाज़ बहुत पुरजोर तरीके से उठा रहे हैं। हाँ, इसका अगर कोई भी असर पड़ेगा तो वो आम आदमी पार्टी पे ज़रूर पड़ रहा है, इसीलिए शायद केजरीवाल जी ने अड़तालीस घंटे की मोहलत मांगी थी, क्योंकि हो सकता है कि सत्ता के मुंह को लेकर उनके दल में कोई दंगल चल रहा हो।
बहुत धन्यवाद। तो ये थी bansuri swaraj और उनका साफ तौर से कहना है कि चाहे arvind kejriwal कोई भी पॉलिटिकल स्टंट करें, दिल्ली की जनता समझदार है और वो सोच समझकर फैसला लेगी। ब्रजेंद्र गजेंद्र के साथ सुमंत कुमार, टीवी नाइन भारतवर्ष, दिल्ली।